हेलो मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube channel studyOntrack पर हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा सेशन है वैदिक सभ्यता। आज हम वैदिक सभ्यता के 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे, जो कि हमारा वन लाइनर होगा, जो हमारे एग्जाम के मद्देनज़र, एग्जाम के नज़रिए से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इन महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन हम आपके सामने लेकर आए हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे। चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। ठीक है, वैदिक साहित्य या वैदिक सभ्यता। ठीक है, तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि वैदिक काल कब से कब तक माना जाता है? वैदिक काल कब से कब तक माना जाता है? तो यह आपका 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक माना जाता है। जैसा कि हमने बताया था ईसा पूर्व और ईस्वी। ईसा पूर्व है जब ईसा मसीह के जन्म से पूर्व का जो समय है उसे हम ईसा पूर्व कहते हैं, और ईसा मसीह के जन्म के बाद के समय को हम ईस्वी से जानते हैं। ठीक है, वेद का शाब्दिक अर्थ क्या है? वेद का शाब्दिक अर्थ होता है ज्ञान। ठीक है, आर्य शब्द किसे इंगित करता है तथा क्लासिकी संस्कृत में आर्य शब्द का क्या अर्थ है? ठीक है, तो आर्य का शब्द का अर्थ है श्रेष्ठ वंश को तथा क्लासिकी संस्कृत में एक उत्तम व्यक्ति को आर्य कहते हैं। नेक्स्ट, वैदिक साहित्य को किन दो भागों में विभक्त किया गया है? वैदिक साहित्य को दो भागों में विभक्त किया गया है, एक है श्रुति, एक है स्मृति। ठीक है, वैदिक साहित्य में उपनिषद किस परंपरा पर आधारित है? तो आपका भारतीय दर्शन पर आधारित है। वैदिक काल में सर्वाधिक बार वर्णित नदी कौन सी है? ऐसी कौन सी नदी है जिसका सर्वाधिक सबसे ज्यादा बार वर्णन किया गया है? तो आपकी सिंधु नदी का वर्णन कई ज्यादा बार है वैदिक काल में। सबसे पुराना वेद, सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है। ठीक है, त्रिवेद कौन कहे जाते हैं? तो त्रिवेद में आपका ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद है। अथर्ववेद आपका त्रिवेद के अंतर्गत नहीं आता है। हमारे चार वेद हैं, मुख्य चार वेद हैं। ऋग्वेद में कितनी ऋचाएं और कितने मंडल हैं? तो ऋग्वेद में आपके दस अट्ठाईस ऋचाएं और दस मंडल हैं। ठीक है, वह कौन सा वैदिक ग्रंथ है जिसमें वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है? तो ऋग्वेद है। ऋग्वेद में आपको वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। पुरुष सूक्त, पुरुष सूक्त मूलतः किस वेद में पाया जाता है? तो पुरुष सूक्त आपका ऋग्वेद में पाया जाता है। किस वेद का संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद का। ठीक है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल सोम को समर्पित है? तो नौवां मंडल जो है यह आपका सोम को समर्पित है।
ऋग्वेद का सर्वाधिक प्राचीन मंडल कौन सा है? तो ऋग्वेद का सर्वाधिक प्राचीन मंडल कौन सा है तथा इसे किस नाम से जाना जाता है? तो जो दूसरे से सातवां है, दूसरे से जो सातवां है, यह सबसे प्राचीन मंडल है और इसे गोत्र मंडल की भी कहते हैं, इसे गोत्र मंडल के नाम से जानते हैं। दसराग युद्ध का वर्णन किस मंडल में मिलता है? तो दसराग युद्ध का वर्णन जो है आपके सात मंडल से, सातवें मंडल से मिलता है। परुन्नी नदी जो कि रावी नदी के नाम से है, रावी नदी के तट पर राजा सुदास यहाँ विजयी हुए थे इस युद्ध में, दसराग युद्ध में, ठीक है। ऋग्वेद की मूल लिपि क्या थी? तो ऋग्वेद की जो मूल लिपि थी वह आपकी ब्राह्मी थी, ठीक है, ब्राह्मी लिपि थी। मोक्ष शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किस उपनिषद से हुआ है? श्वेताश्वर उपनिषद, ठीक है, श्वेताश्वर उपनिषद में आपके मोक्ष शब्द का सबसे पहले उल्लेख मिलता है। आर्यों के ईरान से भारत आने की सूचना किस अभिलेख से प्राप्त होती है? तो ये है आपका बोगज कोई अभिलेख। बोगज कोई अभिलेख से आर्यों के ईरान से भारत आने की सूचना मिलती है। किस अभिलेख से? बोगज कोई अभिलेख से। उपनिषद काल के राजा अश्वपति कहाँ के शासक थे? कैकेय के, कैकेय के शासक थे। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी? संस्कृत थी। आर्यों का सर्वप्रथम वास स्थान कहाँ था? पंजाब और अफगानिस्तान में, ठीक है। महाभारत की रचना वेद व्यास के फारसी अनुवाद का शीर्षक क्या है? रज्जमनामा, रज्जमनामा तथा उसे जय संहिता भी कहते हैं, ठीक है। मिताक्षरा के लेखक कौन हैं? तो मिताक्षरा के लेखक आपके विज्ञानेश्वर जी हैं। वैदिक काल में अघन्या, वैदिक काल में अघन्या किसे कहा जाता था, किसे माना गया है? तो गाय को अघन्या कहा जाता था। मनुस्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन है, किंतु यह मुख्यतः किससे संबंधित है? तो यह आपके समाज व्यवस्था से संबंधित है, ठीक है। क्रमशः संस्कारों तथा पुराणों की संख्या कितनी है? तो जो हमारे यहाँ संस्कार हैं कुल सोलह संस्कार माने जाते हैं और पुराणों की संख्या अट्ठारह है, ठीक है। जब जन्म के समय का संस्कार हमारे यहाँ, फिर कंछेदन का होता है और मुंडन का है, बाल है, जनेऊ है, इसी तरीके से हमारे कुल सोलह संस्कार होते हैं और अट्ठारह पुराणों की संख्या है, अठारह पुराणों का व्याख्यान है। सर्ग प्रतिसर्ग वंश, सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मनवंतर और वंशानुचरित किसके संकेतक हैं? तो ये सब आपके पुराणों के संकेतक हैं, ठीक है। जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ाने वाले अध्यापक को क्या कहा जाता था, क्या कहलाता था? उसे उपाध्याय कहते थे। ऋग्वैदिक काल में राजा की सहायता करने के लिए सबसे प्रमुख अधिकारी कौन होता था? तो उस समय पुरोहित जो होता था वह ऋग्वैदिक काल में राजा की सहायता के लिए सबसे प्रमुख अधिकारी होता था। 800 से 600 ईसा पूर्व पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? वह है आपका ब्राह्मण, ब्राह्मण युग से, ठीक है, ब्राह्मण युग से जुड़ा है। देखिए ईसा पूर्व आपका उल्टा चलता है, 800 ईसा पूर्व, उसके बाद 600, 500, 400, 300, इसी तरीके से एक ईसा पूर्व, फिर ईस्वी आएगा। पुरुष मेघ का उल्लेख कहाँ हुआ है? पुरुष मेघ का उल्लेख कहाँ हुआ है? शतपथ ब्राह्मण में आपका पुरुष मेघ का उल्लेख हुआ है। शतपथ ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण में उल्लिखित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि कौन थे? तो ऋषि गौतम राहुगण जो थे, यह आपके शतपथ ब्राह्मण से में उल्लेखित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि थे। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है तथा इसकी रचना किसने की थी? तो उल्लेख, गायत्री मंत्र का उल्लेख आपके ऋग्वेद के तीसरे मंडल में, ध्यान दीजिएगा, गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में तथा इसकी रचना आपके विश्वामित्र ने की थी। ऋग्वेद में उल्लेखित यव शब्द किस कृषि से उत्पाद हेतु प्रयुक्त किया गया है? तो यह जो कृषि का उत्पाद था, कृषि उत्पाद था, यव शब्द आपके जौ के लिए प्रयोग किया गया है ऋग्वेद में, ठीक है। सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते आपका मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ठीक। सत्यकाम जाबाल, सत्यकाम जाबाल की कथा जो अनब्याही माँ होने के दोष को चुनौती देती है, किस उपनिषद में उल्लिखित है? तो यह आपका छंदोग्य उपनिषद में उल्लेखित है, ठीक है। प्राचीन शहर तक्षशिला किन दो नदियों के मध्य स्थित है? प्राचीन शहर तक्षशिला किन दो नदियों के मध्य स्थित है? तो सिंधु और झेलम के मध्य स्थित है। भारत में किन स्थलों से लौह धातुओं का प्रचलन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं? तो यह है आपका अतरंजी खेड़ा से, अतरंजी खेड़ा से आपके लौह धातुओं के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। वैदिक देवताओं का पुरोहित किसे माना जाता था? तो वैदिक देवताओं का पुरोहित आपके बृहस्पति को माना जाता था।
किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा है? तो आपके बाल गंगाधर तिलक ने, सॉरी, आपके बाल गंगाधर तिलक ने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट, वैदिक नदी अस्किनी या इसकमती की पहचान आज किस एक नदी के रूप में की जाती है? ठीक है, तो वह है आपका चेनाब नदी के रूप में की जाती है। वे कौन ब्रह्मवादिनी थी, ब्रह्मवादिनी थी जिन्होंने कुछ वेद मंत्रों की रचना की? ठीक है, कुछ वेद मंत्रों की रचना की, तो लोपामुद्रा, अन्य घोषा और अपाला आदि ऐसी ब्रह्मवादिनियां थीं जिन्होंने कि वेद मंत्रों की रचना की थी। ठीक है, ऋग्वैदिक काल में निष्क, निशाका शब्द का प्रयोग गले के स्वर्ण आभूषण के लिए किया जाता था। ठीक है, गले के स्वर्ण आभूषण के लिए, जो गले में हम पहनते हैं सोने का आभूषण, उसको निष्क या निशाका कहा जाता था। किंतु परवर्ती काल में, लेकिन कुछ समय बीतने के बाद इसका प्रयोग किस अर्थ में हुआ? तो इसका प्रयोग का जो अर्थ था, नाम पड़ा, उस सिक्के के लिए भी निष्क का प्रयोग हम करते हैं, निष्क नामक शब्द का प्रयोग किया जाने लगा। सरस्वती नदी को किन नामों से जाना जाता है? सरस्वती को मातेतमा, देवीतमा एवं नदीतमा नामक से, नामों से जाना जाता है। उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में किनको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? ठीक है, आर्य संस्कृति का धुर किनको समझा जाता था? तो अंग एवं मगध को आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था। वैदिक युगीन सभा, वैदिक युगीन में सभा, सभा किसे कहते थे? तो मंत्री परिषद को, मंत्री परिषद को सभा कहते थे। ठीक है, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्धृत हुई थी? तो धर्मशास्त्र के समय में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्धृत हुई थी, सामने आई थी। ऋग्वेद काल में जनता मुख्यतः किसमें विश्वास करती थी? तो ऋग्वेद काल में जो जनता है वह बल एवं कर्मकांड में विश्वास करती थी। प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन क्या था? तो प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन आखेट एवं पशुपालन था। ठीक है, शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? ठीक है, पुस्तक है तो ये आपका ज्यामिति से संबंधित पुस्तक है। ठीक है, ठीक है मित्रों, आज इतना ही। 50 क्वेश्चंस का हमने यहाँ पे वैदिक सभ्यता के महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों का संकलन देखा। यह पूरे विश्वास के साथ हम लोगों ने इन प्रश्नों को लाए हैं कि यह आपके आगामी परीक्षाओं में आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होंगे। आप लोगों से, आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया होगा, इसके लिए आप हमें हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमारे और भी वीडियो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी, जो कि हमारे प्लेलिस्ट में उसका लिंक है, वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आपको पीडीएफ फॉर्म में काफ़ी मटेरियल प्रोवाइड कराए जाएंगे। धन्यवाद।